जी हाँ दोस्तो आज मैं फिर आपके सामने हाजर हूँ एक और बहुत जादा इंपोर्टेंट वीडियो बहुत जादा कोश्चन पोच रहते के सर जो है कनेडा में असाइलम लेके किस तरीके साम वहां की पियार या सिटीजिंश हम डे सकते हैं क्या उसका प्रोसेस होता है औ पर एक वीडियो बना देता हूँ पूरी जो है डिटेल में जिससे के उन लोगों को तो उनका कोश्चन मिली जाए और आप लोग भी अगर नए है तो आपको भी इसका रेप्लाई मिल जाए और अगर आप अभी नए है चैनल पर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नी बोस्तों जैसे के आपको पता ही है बहुत से लोग जो है जैसे के आपको पता ही असाइलम लेते है कनेडा पहुचके और उसमें वहां का वर्पर्मिट उन्हें मिल जाता वर्पर्मिट के बाद प्यार और प्यार के बाद सीडिजन्शिप ले ले लेते हैं तो अब इसका क प्रोसेस होता है, कौन को लेग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसके बेनिफिट हैं, और किस तरीके से यह अप्लाई होता है, सारी चीज़ इस वीडियो में डिसकस होने वाली हैं, तो प्लीज आप इस वीडियो को लाज तक देखते हैं, इसकिप ना कीजिएगा, जैसे के दोस्तों बता है, असाइलम देखेगा, कनेड़ा में दो तरीके के होते हैं, एक होता है आउटसाइट कनेड़ा और होता है एक इनसाइड कनेड़ा, ठीके ना, आउटसाइड कनेड़ा पर मैंने अलग इस स्पेसिफिक वीडियो बनाई हुई हैं, डेस्क्रिशन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा वीडियो लंबी हो जायेगी आज हम बात करेंगे इंसाइट कनेड़ा इंदा पहुचने के बाद वहां असाइलम लेके किस तरीके से आप जो है तो वहाँ जब आप पहुश जाते है जो वहाँ पर जीसे की आप उसमें अब जब बहाँ पहुश जाते है तो दो तरीक एड़ को ए। अमिग्रेशन होता है वहाँ पर जाकर आप असाइलम ले सकते हैं ठीक है और ऑर दूसरा यह है कि इनलेंड यानी आप जो है और अफ सबाहर निकल के बाहर जो है लोयर की मदश दो से असाइलम ले सकते हैं तो वैसे जो यह एरपॉर्ट पे जो लेते हैं इसमें क्या होता है जब आफ एरपॉर्ट पर असाइलम लेते हैं थो वहाँ एमिग्रेशन ओफिसर ёँआ अपको जुए अलग रूम में ले जाता है आपको पूरी आपकी डिटेल लेता है और डिटेल लेने के बाद पूस्टा है कि भई आपकी जुय क्या मेहरा प्रॉब्लम है देखेगा asylum जहाँ asylum ले सकते हैं ठीक ना तो वहाँ जब वो officer आपको जो है अलग room में लेकि जाएगा तो आपसे वो पूछेगा सारी detail तो वहाँ आपको जो है वो interview होता है वहाँ पर तो वो interview में आपको सारी चीज़े बतानी है यहाँ पर हमारी country में यह problem है इस वोज़े से मैं यह asylum लेने चाह रहा हूँ ठीक ना यानि कि story होती है वो आपको पूरी बतानी है और आपकी वो जो वीडियो है वो record भी होती है वहाँ पर ठीक है ना तीन से चार घंटे आपको हुआ airport पर वो बिठाते हैं और आपको जो है ग्रेफिजी आईटी दे दी जाती है ठीक ना लेकिन यह तरीका थोड़ा सा जो है ना आपको इसमें हर step जो है खुदी फैस करने हैं तो यह मैं आपको guide नहीं करूँगा दूसरा जो होता है तरीका वो inland asylum का होता है उसमें जो है आपको कोई फैस नहीं करनी पड़ेगी किसी भी immigration officer के साथ या इस तरीके से कोई immigration officer के साथ नहीं वहाँ directly जो है आप जो court है वहाँ जा करके अपनी जो अपील कर सकते हैं ठीक है ना तो inland वाले में यह है कि उसमें आपको थोड़ी से महनत होगी थोड़े दोड़ भाग उसमें करनी पड़ेगी लेकिन हाँ यह है कि इसमें आपको असाली से जो है asylum लेके वहाँ का प्यार मिल जाता है तो second option वह जब आप inland में जो है इसमें सबसे पहले तो आपको काम यह करना है कि आपको वहाँ अपनी alia accommodation ढूणनी है आपको को financial की में सरकिल में हो उनके पास आप रुख सकते हैं या वैसे भी कि वहाँ local में जो है जिस city में भी आप पहुचे हैं तो वहाँ पर आप जो है एक room ले सकते हैं क्योंकि address आपको होना Canadian dollar जो है होती है ठीक है ना तो वह PR होने तक आपके साथ ही मरलब आपके सारा process वही कराते हैं आपके साथ ठीक है ना अब आप पूछेंगे भी हमारे पास तो 4-5,000 Canadian dollar नहीं है तो उस condition में आप जो है Canadian government से help भी ले सकते हैं government आपको help लेती है आपको एक Canadian लेकिन उसके लिए है के वो Canadian Canadian citizenship lawyer आपका होगा यानि गोरा जो होते हैं गोरा होगा आपका जो lawyer होगा गोरा या गोरी होगी तो वो आपका case जो है पूरा handle करेगा ठीक है ना तो जो वो handle करेगा तो उसके बाद आपको देखे का एक ID महां मिल जाती है प्यार होने तक आपको एक ID महां पर जो है government की तरफ से मिल जाती है ठीक है ना और 28 दिन बाद जब आप asylum apply करते हैं तो आपका medical भी होता है तो वो medical जब आपका हो जाए तो आप अपने lawyer को जो है एड्रस पाएगा ठीक है ना और वो एड्रस पाने के बाद वो तुम्हें देगा और यह open work permit होगा इसमें आप कहीं भी काम कर सकते हैं जैसा कि किसी भी तरीके का काम टेक्सी मौल में यह किस तरीके काम जो है आप कर सकते हैं ठीके ना अब यहाँ पर देखिएगा एक important चीज यह है कि आपको एक तो नहाँ पर सबसे पहला काम आपको अपनों bank account खुलवाना जब आपका work permit आ जाए उसके बाद driving license अकर आपको जो है निकलवाना हो दर ठीके ना यह द जब आपको date मिल जाएगी तो आपके पास document आपको submit करने होते हैं ठीके ना अब मैं यहां बता दूंगा document जो है आपके lawyer ही सारे जो handle करेगा और हाँ इसमें दीखेगा asylum लेने के में यह भी फायदा है इसमें ना तो कोई तुम्हारी education ना तुम्हारा कोई जो है work experience ना कोई आपका IELTS का score इसमें कोई चीज की requirement नहीं है document जो होते हैं वो आपका lawyer आपको बताएगा कि जैसे के आपके home country से आपका proof के तौर पर कुछ चीज है वहाँ से मंगाए तो आप महाँ से मंगा के वो submit करा सकते हैं ठीके ना तो hearing होगी है आपकी hearing की एक date आती है तो वो आपको court में जाना पड़ता है वहाँ पर तो वहाँ पर आपका lawyer और और जो दूसरी side से जो होती है तो वहाँ 5-6 घंटे आपको जो है यह वहाँ पर आपकी hearing होती है यानि आपकी case जो है सुना जाता है और सारी चीजों के बाद अगर वो accept हो जाता है यानि वो आपको जो है आपका case accept हो जाता है तो आपको उसी दिन आपको PR apply करने का form दे दी जाता है और 6 महीने गंदर आप जो है यह ले सकते हैं वहाँ की PR मिल जाएदी कि आपको बिना किसी education के बिना किसी work experience के और बिना किसी IELTS score के तो 6 महीने बाद आपको प्यार मिल जाती है और hearing की जो date आती है वो IRB में जो है वो 6 महीने बाद आती है asylum apply करने के 6 महीने बाद यह और 6 महीने बाद PR यानि साल भर में आप जो है वहाँ के प्यार हो जाते हैं तो प्यार permanent exit होने के बाद आपके जो है यह आप अपनी family को भी उधर बुला सकते हैं अगर आपकी family वहाँ है तो पूरी family को प्यार मिल जाती है और अगर आपकी family वहा content team है तो आप उन्हें बुला करके उनको भी PR मिल जाती है तो बहुत अच्छा option है इसके लावा जैसे कर आपका cash reject हो जाता है तो उस case में आप जो है इसको reappeal कर सकते हैं ठीके ना और reappeal करने के बाद फिर भी आपका cash reject हो जाता है तो जैसे कर आपको 2-3 साल का time ऐसे मिलता है तो उस पर अगर आप जो है हर महीने जो है tax pay कर रहे हैं और हर अच्छे से वहाँ पर रह रहे हैं तो उस पर भिहाब पर भी आपको वहां की 2-3 साल बाद जब भी आपको प्यार मिल जाती है तो कहने के मलब यह बहुत अच्छा तरीका है अगर इस तरीके साब के home country में जो है इस तरीके से आप पर जुल्म है या आपको problem हो रही है तो आप asylum ले सकते हैं उसके लिए वही है जैसे मैंने बताया आपका Canada होना लाजिम है तो आप Canada किस तरीके साब visit visa पे study पे कैसे जाना चाहते हैं वो सारे step आपको बताए हुए हैं आपको किसी भी तरीके की इसम और कोई भी question क्यों रही है प्लीज कमेंड बॉक्स और कमेंड करके बताएगा मुझे और आपको किन-किन टॉपिक पर वीडियो चाहिए जिससके अमुसरेटेड वीडियो बना सके नमल की वीडियो बना सके आपको पूरा guide भी कर सके तो तब तक अबना बहुत सा ख्यार ल लैप टॉप में जिसमें भी आप YouTube देखते हैं उसके home page पर नजर आ जाएगी और bell icon दबा लीजेगा उससे भी आपको by notification हमारी वीडियो मिलती रहती है तो तब तक अबना बहुत सा ख्यार अच्छा सा ख्यार लखिएगा दोस्तों अल्ला हाफिज, have a nice day झाल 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 झाल